बुंदेलखंड अपने आप में बहुत से लोक नृत्य और लोक संगीतों को संजोए हुए हैं। इन्हीं में से एक है मोनिया नृत्य। ये नृत्य हमारे बुंदेलखंड के ग्रामीण इलाकों में दीपावली के दूसरे दिन मौन परमा को पुरुषों के द्वारा किया जाता है, इसलिए इसे मौनी परमा भी कहते हैं। यहाँ का सबसे प्राचीन नृत्य शैली है, इसे सहरा और दीपावली नृत्य कहते हैं। इसमें किशोरों के द्वारा घेरा बनाकर मोर के पंखों को लेकर बड़े ही मोहक अंदाज में नृत्य किया जाता है। ग्रामीण अंचलों के लोगों के मौन होकर मौन परिमा के दिन इस नृत्य को करने से नृत्य का नाम मोनिया नृत्य रखा जाया गया है। साथ ही मौन व्रत करने वालों को मौनी बाबा कहा जाता है। पिछले कई वर्षों से पुरानी मान्यताओं के अनुसार दिवाली के अगले दिन नृत्य करने से कई दूर मोनिया ने बताया कि मंदिर पर माथा टेकने के बाद मोनिया टोली के प्रण के अनुसार 11 या 21 गांवों में घूमकर मोनिया नृत्य करते हैं। आगे वो बताते हैं कि प्राचीन मान्यताओं के अनुसार जब भी श्री कृष्ण यमुना नदी के किनारे बैठे हुए थे तब उनकी सारी गायें चली गई थी। अपनी गायों को नापाक कर श्री कृष्ण मौन होने लगे। इसके बाद उन्हें सभी ग्वाल दोस्त परेशान होने लगे। ग्वालों ने सभी गायों को तलाश लिया, उन्हें लेकर आए, तब कहीं जाकर कृष्ण ने अपना मौन तोड़ा। ऐसी मान्यता के अनुसार श्री कृष्ण के भक्त गांव-गांव से मौन व्रत रखकर दीपावली के एक दिन मौनी परमा के दिन इस नृत्य को करते हुए बारह गांव की परिक्रमा लगाते हैं और मंदिर मंदिर जाकर श्री कृष्ण के दर्शन करते हैं। नृत्यांगना का श्रृंगार धारण किए बताते हैं कि मोनिया नृत्य करने से पहले सभी श्रृंगार करते हैं, बाद में गांव के मंदिर में जाकर व्रत धारण कर पूरे दिन किसी से बात नहीं करते। इसके बाद सिर्फ मोनिया नृत्य होते हैं। शाम के बाद ये व्रत खोला जाता है। वो आगे बताते हैं कि जिस गांव में मोनिया नृत्य की टोली एक बार व्रत रख दे वो बारह वर्ष तक अनव्रत रखना पड़ता है। मोनिया नृत्य के संकल्प के अनुसार ग्यारह से इक्कीस गांवों में मौन व्रत रखकर घूमना नृत्य करना पड़ता है। और वो आगे बताते हैं कि मोनिया नृत्य की गायन मंडली मौन धारण नहीं करती, बाकी सब मौन धारण करते हैं।